Hello guys, welcome back to Keshu TG और जो पहली बार है उसका भी बहुत ही बहुत ही वेलकम. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे Trunip Live streaming app से हम लोग अपने खुद की लाइव स्ट्रीमिंग की परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर सकते हैं और ज़्यादा स्मूथ कर सकते हैं, ताकि व्यूअर्स को भी मज़ा आए और जब आप दोबारा लाइव स्ट्रीम देखो तो आपको भी लगे कि मैंने क्या लाइव स्ट्रीम की है। तो गाइज यहाँ पे दो सेटिंग्स होती हैं। पहली सेटिंग होती है कि नेटवर्क लेटेंसी को हम लोग कम कर दे या एलिमिनेट कर दे, और दूसरी होती है हमारी एफपीएस बूस्ट। तो जो हमारी नेटवर्क लेटेंसी की सेटिंग होती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेटवर्क लेटेंसी में हम लोगों को ऐसी सेटिंग्स कस्टमाइज़ करनी होती है Trunip ऐप के अंदर जा करके और उसको अप्लाई करना होता है। तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, यहाँ आई बटन पे वीडियो होगा, आप जाके देख सकते हो। उसको करने के बाद यहाँ पे आ जाना और ये चीज़ें तभी अप्लाई हो पाएंगी। तो अब दूसरी सेटिंग पे आते हैं। दूसरी सेटिंग हमारी एफपीएस बूस्ट। तो गाइज एफपीएस बूस्ट करने के लिए भी कुछ रिकमेंडेड चीज़ आपको होनी चाहिए, मतलब आपके पास होनी चाहिए। तो इन कंडीशंस को जब आप मीट कर लोगे तभी आपका एफपीएस बूस्ट प्रॉपर तरीके से हो पाएगा। ऐसे तो हम लोग ज़बरदस्ती कर देंगे, लेकिन प्रॉपर जो मज़ा आता है ना स्ट्रीम का वो तभी आ पाएगा जब आप इन सेटिंग्स को मीट करोगे। ये चीज़ होनी चाहिए। तो पहली चीज़ होती है हमारी इन गेम, क्या हमारा 60 fps सपोर्ट करता है, ग्राफिक्स हमारी 60 fps पे रन करती है। अगर आप पबजी खेलते हो, सीओडी खेलते हो, फ्री फायर खेलते हो, उसमें ग्राफिक्स में जाके आप देखोगे कि आपका 60 fps सपोर्ट कर रहा है कि नहीं। पबजी वालों के लिए आई थिंक स्मूथ पे एक्सट्रीम 60 fps होता है, एक्सट्रीम आपका 60 fps होता है, और फ्री फायर पे भी शायद ऐसा ही होता है, और सीओडी पे भी आई थिंक एक्सट्रीम ही होता है आपका 60 fps पे, लेकिन पबजी पे एक्सट्रीम होता है 60 fps। अगर आपका फ़ोन पबजी पे एक्सट्रीम सपोर्ट कर रहा है तो 60 fps आपका हो जाएगा। अगर नहीं होता तो एक फोर्स करने का तरीका बताऊंगा जिससे आप खुद फोर्स करोगे उसको तो भी शायद होगा। और अभी हम लोग देखते हैं दूसरी चीज़, दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या आपका डिस्प्ले, ये बहुत इंपॉर्टेंट, अगर ये नहीं होगा तो फिर फोर्स भी करोगे कुछ नहीं होने वाला। क्या आपका डिस्प्ले 60 fps सपोर्ट करता है? तो आपको गूगल पे जाके अपने फ़ोन का मॉडल नंबर देना और फ़ोन का नाम देना है और वहाँ पे डिस्प्ले पे लिख के क्वेश्चन मार्क लगा देना, तो वो डिस्प्ले का आपका हर्ट्ज दिखा देगा। अगर 60 fps होगा तो वहाँ 60 हर्ट्ज लिख के आएगा, एच टी जेड ऐसे कुछ लिख के आएगा, मतलब आपका 60 fps सपोर्ट करता है। 60 से ऊपर होगा तो कोई दिक्कत नहीं, मिनिमम 60 होना चाहिए। ये दोनों कंडीशन जब आप कर लोगे उसके बाद आपको अब तीसरी रिकमेंडेड चीज़ को फॉलो करना है। मतलब ये कंडीशन नहीं लेकिन ये रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। ये इस चीज़ में आप अगर टर्निप से खुद 60 fps चाहना चाहते हो, अगर फोर्स नहीं करना चाहते हो तो आप, मैं दिखा देता हूँ, टर्निप पे थ्री सेवन ट्वेंटी पी पे जाके, एक मिनट मैं दिखाई देता हूँ, यहाँ पे हम लोग कंटिन्यू कर देते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पे गाइज हम लोगों का ये लगा रहता है, यहाँ पे FPS की सेटिंग ऑन कैसे करता है, टर्निप पे कैसे ऑन करते हैं ये बता दो। FPS की सेटिंग ये जो आपका 480p पे लगा है इसको आपको कम से कम 720p पे करना पड़ेगा और ये ऑटो ऑन हो जाता है, ठीक है। अगर आप पीछे इनका मैनुअल पढ़ोगे, अगर कहीं पे जाके, अभी तो दिख नहीं रहा है, तो यहाँ पे डेस्कटॉप जब हम लोग खोलते हैं ना, वहाँ मैनुअल आ जाता था पहले, वहीं पे इनका रहता था 720p पे आपका ऑटो 60 fps लग जाता है। लेकिन अगर आपका नहीं लग रहा तो अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे फोर्स कर सकते हो इसको जाके। तो आपको कुछ नहीं करना है 60 fps force करने के लिए, आपको क्रोम पे जाना है, अपना यूट्यूब खोल लेना है। गाइज I know आपको लग रहा है यहाँ कोई बटन होगा, लेकिन ऐसा बटन नहीं है। और टर्निप के लिए बोला है मैंने ऐसे कि ऐसा कुछ कर सकते हो तो करो, तो उनका आंसर था कि ये जो आप स्ट्रीम कस्टमाइजेशन करते हो उनके ऑप्शन देने से नहीं होता, क्योंकि आपकी स्ट्रीम सॉफ्टवेयर से रेंडर हो के यूट्यूब पे जाती है, तो यूट्यूब पे 60 fps mainly होना चाहिए। तो यूट्यूब से जाकर भी हम लोग सही करेंगे। और यहाँ पे हम लोग यूट्यूब पे आ गए, इसके बाद आपको डैशबोर्ड पे जाना है और आपको ये अपना डैशबोर्ड पे आके दिखा देता हूँ, यहाँ डैशबोर्ड पे आके लाइव बटन पे जाना है। डैशबोर्ड पे आने के लिए आपको यहाँ पे चैनल पे क्लिक कर लेना, ठीक है। चैनल पे फिर कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन आएगा, कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर लेना, यहाँ आ जाओगे। और इस लाल वाले बटन पे जाना जो राइट में बिल्कुल टॉप पे है। और यहाँ पे जैसे हम लोग आ जाएंगे और आपका इस तरीके से खुल के आ जाएगा। अगर नहीं आ रहा है यहाँ पे कुछ डाउनलोड क्रोम जैसा लिख के आ रहा है तो डेस्कटॉप व्यू लगा लेना और हो जाएगा। और पहली चीज़ हम लोग यहाँ पे कर लेंगे लो लेटेंसी, ये वाला आपको चेक कर लेना है, ये आपका नॉर्मल लगाना होगा, ये लो कर लेना, अल्ट्रा लो मत करना, बिल्कुल ख़राब स्ट्रीम होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप पे स्ट्रीम की दिख रहा होगा, यहाँ पे देखोगे अगर यहाँ पे स्ट्रीम की दिख रहा है और यहाँ पे एक एरो का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्रिएट न्यू स्ट्रीम की कर देंगे और इसको हम लोग छोटा करते हैं और यहाँ पे हम लोगों को ऐसे कुछ भी भर देना है। तो भाई छोटे हो जाओ, तो यहाँ पे इसको हम लोग कुछ भी भर देंगे, ठीक है। ऐसे मैं भर दे रहा हूँ, लेजेंडरी चीज़ें हैं ये सब, सभी को ऐसे करता है। इसके बाद हम लोग नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको टर्न ऑन मैनुअल सेटिंग लिखा है, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दे देगा 60 fps का। अब मैंने क्यों बोला कि 720p तक रखिएगा, 720p से या 720p से ऊपर रख सकते हो, लेकिन उसके बिलो नहीं, क्योंकि यहाँ पे, और इसी कारण टर्निप भी आपको ये ऑप्शन नहीं दे सकता है। टर्निप के टर्निप ने डिस्कॉर्ड पे बात करोगे आप तो टर्निप यही बोलता है कि ये यूट्यूब की तरफ से, मतलब हम तो सिर्फ भेजते हैं, यूट्यूब उसको 60 में कन्वर्ट करेगा कि नहीं करेगा ये आपको वहीं से आकर सही करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे 480p लगा दूँ तो यहाँ देखो 60 fps का ऑप्शन चला गया। इसका मतलब अगर हम लोग टर्निप में 720p लगा के रखेंगे खुद ही से, यहाँ पे नहीं होगे तब भी, लेकिन जिसका नहीं आ रहा है ये उसके लिए यहाँ से आप ऑटो फोर्स कर सकते हो, मतलब मैनुअली फोर्स कर सकते हो। लेकिन अगर टर्निप पे 720p लगाओगे तो ऑटो आपका 60 fps चला जाएगा। और यहाँ से 720p लगाने के बाद आपको टर्निप पे भी 720p लगानी है, नहीं लगाओगे तब भी 60 fps होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लगाओगे तो अच्छा दिखेगा। और यहाँ पे अब हम लोग क्रिएट कर देंगे, ठीक है। इसको क्रिएट करने के बाद अब हम लोग इसका कॉपी कर लेंगे स्ट्रीम की, ये है हमारा स्ट्रीम की और इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे, यहाँ से कॉपी कर लेंगे। और बाकी अगर आपको स्ट्रीम का एडिट करना है तो यहाँ एडिट ऑप्शन पे जाओगे, टाइटल क्या लिखना है, डिस्क्रिप्शन क्या लिखना है, थंबनेल क्या लगाना है, वो सब यहाँ पे आप कर सकते हो। और इसके साथ ही साथ में आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइबर के लिए चैट ओपन कर सकते हो और यहाँ पे लगा सकते हो 20 मिनट। मतलब जब तक वो बंदा आपको 20 मिनट सब्सक्राइब नहीं किया होगा तब तक वो आपको कमेंट नहीं कर पाएगा, जिससे आपका सब्सक्राइबर बढ़ेगा, वो देर तक करा रहेगा सब्सक्राइबर, उसको कमेंट करना होगा। तो अब यहाँ पे हो गया है, अब हम लोग को जाना है Turnip ऐप में। हम लोगों ने स्ट्रीम की यहाँ से कॉपी की है, याद रखना Turnip ऐप में जाना है, ठीक है। अब हम लोग को और यहाँ पे अपना सब कुछ वैसे का वैसा ही सेवन ट्वेंटी पी चाहो तो कम भी कर सकते हो। हमको जाना है आर टी एम पे और यहाँ पे इसको ऑन कर देना है। मैं साइन इन कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये हमारा ऑन हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग आर टी एम ऑन करते हैं और यहाँ पे आपको अपना स्ट्रीम की डालना है, नीचे नीचे पे स्ट्रीम की डालना है इस तरीके से, ठीक है। और अब हम लोग यहाँ पे वापस आएंगे क्रोम पे और आपको यहाँ पे एक दिख रहा होगा R T M U R L, ये ऊपर वाला, नीचे वाला नहीं, जहाँ पे यू आर एल लिखा है, स्ट्रीम यू आर एल लिखा है जहाँ पे, वो कॉपी करना है। इसको कॉपी करने के बाद अब हम लोग वापस Turnip पे जाएंगे। अब Turnip पे जाने पे यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे यू आर एल को। अब हम लोग ऐड लिंक पे कर देंगे। अब यहाँ पे ये आपका ऑन है। अब नेक्स्ट प्रीव्यू पे जाएंगे हम लोग, तो आप अलाउ करोगे और जैसे नॉर्मल स्ट्रीम करते हो उस तरीके से आप स्ट्रीम करने लग जाओगे इसको स्टार्ट करके, ठीक है गाइज़। यहाँ पे अब आपको अगर माइक वाला, गाइज़ अगर आपको ये देखना है कि आपका इंटरनल और एक्सटर्नल ऑडियो कैसे सही होगा, तो यहाँ पे मैंने एक और वीडियो लिंक कर दिया आई बटन पे, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आई बटन पे मैंने ऑलरेडी वीडियो लिंक कर दिया, आप उसको जाके देख सकते हो। या आपकी एंड स्क्रीन पे भी काफ़ी सारी Turnip से रिलेटेड वीडियो आ गई हैं, कैसे एनिमेटेड ओवरले ऐड करें वो भी आ गया है, आप देख सकते हो। लेफ्ट में यहाँ पे एनिमेटेड ओवरले है और यहाँ आई बटन पे आपको साउंड के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे स्क्रीन पे वीडियो भी लगा दूंगा मैं। तो thank you so much for coming here और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लाइक एंड सब्सक्राइब करो भाई, प्रेस करो बेल नोटिफिकेशन बटन। जल्दी हम लोग साथ में लाइव स्ट्रीम करेंगे और अपनी फ्रेंडशिप को आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए good bye and take care, मिलते हैं अगली वीडियो में।